हेलो दोस्तों, this is Mohan Roy. पिछले कुछ वीडियो में हम लोगों ने क्लास सिक्स, सेवन और एट के टॉपिक को डिस्कस किया था और एक चैप्टर हम लोगों ने नाइन्थ के भी टॉपिक को डिस्कस किया था। तो आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ क्लास टेंथ का Biology का एक टॉपिक जो हम लोग का लाइफ process है। ये वीडियो आपका पार्ट बाय पार्ट में आएगा, जिसमें पहले में मैं डाइजेस्टिव सिस्टम और जो बेसिक्स है उसे डिस्कस करूँगा और उसके बाद धीरे-धीरे मैं एक एक टॉपिक करते जाऊँगा, जिसमें respiration, आपका Excretion, circulation सभी अलग टॉपिक में डिस्कस होगा। तो ये वीडियो लंबा हो सकता है, आप पूरा पेशेंस बना करके रखें और वीडियो को पूरा देखें। मैं एक ही वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक कवर करने का कोशिश करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना video. Hi, this is Mohan Roy, founder of Career Path Institute. मैं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं लाइफ process के टॉपिक को, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग बीइंग। अगर कोई भी organism जिंदा है या उसे हम लोगों को देखना है कि वो जीवित है या नहीं, तो उसमें कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाएंगे जिसे हम लोग उसमें ढूंढेंगे और उसे देखने का कोशिश करेंगे कि वो लिविंग बीइंग है कि नहीं। All living being show some general characteristics by which we can say that they are living, है ना। सभी जो लिविंग बीइंग होते हैं वो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं, जिसके वजह से या जिसके बेसिस पर हम क्या कह सकते हैं कि वो लिविंग है। जिसमें सबसे पहला है ग्रोथ, दूसरा मूवमेंट, तीसरा एक्सचेंज ऑफ गैसेस, नेक्स्ट हम लोग का मेटाबॉलिज्म, उसके बाद रिप्रोडक्शन और लास्ट में हम लोग का सेल्फ कॉन्शियसनेस, ठीक है। Out of them self consciousness and metabolism is the without exception, ठीक है। इतने जो मैंने अभी ऊपर में बताया कैरेक्टरिस्टिक्स लिविंग बीइंग का, उसमें बाकी सब जो है ना सेल्फ कॉन्शियसनेस और मेटाबॉलिज्म को छोड़ करके बाकी सब में कुछ ना कुछ आपको एक्सेप्शन देखने को मिल सकता है, मतलब अपवाद। कहने का मतलब है अगर ग्रोथ का बात करें तो किसी भी organism में ग्रोथ का मतलब होता है increase in weight, increase in size and height, ठीक है। तो अगर आप किसी स्टोन को बहुत सालों के लिए एक जगह पर रख कर, रख कर छोड़ दें तो उसके ऊपर धूल कंजा आकर के जमा हो सकते हैं, जिसे उसका ग्रोथ कंसीडर किया जाएगा, लेकिन ये गलत हो जाएगा, है ना। हम लोग जानते हैं कि धूल मिट्टी ये सब क्या होता है, स्टोन क्या है, नॉन लिविंग थिंग है। उसी की तरह से मोमेंट, मोमेंट का मतलब कि जगह बदलना है। तो कोई एक ऑब्जेक्ट है जैसे सैंड है, रेगिस्तान में हम लोगों ने पढ़ा है कि सैंड जो होता है ना एक जगह से दूसरे जगह हवा के मदद से क्या होता है, फ्लाई करके जाता है और सैंड डून्स बनाता है, है ना। उसके बाद एक्सचेंज ऑफ गैसेस मतलब oxygen का लेना, carbon dioxide का छोड़ना या गैसेस रिलीज करना, है ना। तो इसमें भी हम लोग देख सकते हैं कि जब हम लोग एक सूखे ईंट या मिट्टी को डालते हैं पानी के अंदर तो उसमें से एयर बबल निकलता है, तो वो भी एक्सचेंज कर सकता है। तो ऐसे ही बहुत सारे तरीका है जिससे हम लोग इसको नकार सकते हैं या गलत साबित कर सकते हैं ना। रिप्रोडक्शन का मतलब उसी तरह से क्या हुआ, increase in number and size, है ना। तो अगर कोई organism अपना नंबर बढ़ा रहा है तो वो क्या कहलाता है, रिप्रोडक्शन कहलाता है। लेकिन यूनिसेलुलर में अगर बात करें तो एक ही organism टूट करके दो या दो से अधिक स्ट्रक्चर में टूटता है और वो रिप्रोडक्शन करता है। तो उसी तरह से अगर मिट्टी के ढेले को या फिर ईंट को लेकर के हम पटक दें तो क्या होता है, उसका नंबर बढ़ जाएगा, है ना। तो वो ये भी एक्सेप्शन में आ गया। लेकिन मेटाबॉलिज्म जो हम लोग का है और सेल्फ कॉन्शियसनेस है, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है। मतलब अगर ये दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स किसी में पाए जाते हैं ऑर्गेनिज्म में, तो वो ऑर्गेनिज्म पूरा पूरा हम लोग का लिविंग बीइंग माना जाएगा, है ना। सेल्फ कॉन्शियसनेस मतलब अगर आपको चींटी काटा तो दर्द हुआ, है ना, आपको अगर किसी ने परेशान किया तो गुस्सा आया आपको। उसके बाद मेटाबॉलिज्म का अगर बात करें तो मेटाबॉलिज्म का मतलब खाना खाना होता है, उसको डाइजेस्ट करना होता है और डाइजेस्टेड फूड को एब्जॉर्ब करने के बाद पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करके उसका यूज़ करना होता है। The molecular movement inside the body which can't be seen by naked eye is also important factor to consider the living being. जो हम लोग के बॉडी में मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर या मॉलिक्यूलर फंक्शन होते रहता है, इवेंट्स होते रहता है, जिसे हम लोग देख नहीं सकते अपने खुले आंखों से, लेकिन वो भी क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी चीज़ को लिविंग और डेड बताने के लिए। और उसी का आगे एग्जाम्पल दिया हुआ है, जो वायरस होता है does not show any molecular movement in them until they infect some cell, so it creates confusion to tell them alive और नॉट। ठीक है, तो बात करें अगर वायरस का, तो अगर बात करें वायरस का तो वायरस जो होते हैं ना, अगर किसी ऑर्गेनिज्म को वो इन्फेक्ट कर देते हैं तब वो लिविंग बीइंग के कैरेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं, लेकिन जब तक वो फ्री नेचर में घूमते रहते हैं तब तक उनमें मॉलिक्यूलर कोई भी इवेंट या स्ट्रक्चर या फंक्शन नहीं होता है, जिसकी वजह से ना तो उनको लिविंग में रखा जाता है ना ही डेड में रखा जाता है। उसके बाद है need of molecular movement for life. All the organism are made up of smaller unit such as tissue, cell, cell organelle and so on, and they are continuously break down, and to make organism alive this damage cell must be keep repairing and maintaining their structure. अब देखिए, हर एक ऑर्गेनिज्म का बेसिक स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट हम लोग का सेल होता है, जो कि हम लोग क्लास एट और क्लास नाइन्थ में भी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे कह रहा है कि हर एक ऑर्गेनिज्म बनाता है सेल से सेल कंबाइन करके टिश्यू बनाता है, टिश्यू ऑर्गन बनाता है, और ये सब कंटिन्यूसली डिवाइड करते हैं। डिवाइड करने के बाद कभी-कभी एक्सीडेंटली भी ये टूट जाते हैं, नहीं तो मैच्योर करके डेड कर जाते हैं। तो ये जितने भी टिश्यू और सेल्स हैं इनका रिपेयरिंग होना ज़रूरी है, है ना, और इनका मेंटेनेंस होते रहना ज़रूरी है। Since this structure made up of molecule they must move all time. और ये सभी स्ट्रक्चर जो होते हैं मॉलिक्यूल के बने होते हैं, इसलिए मॉलिक्यूलर मोमेंट शरीर के अंदर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद हम लोग का टॉपिक शुरू होता है life process. All the process which help in growth, ये आपका डेफिनेशन हो जाएगा। All the process which help in the growth and development and maintenance of our body are called life process. Life process का अगर डेफिनेशन पूछे तो आप यहाँ पे जो मैंने डाला है वो डाल सकते हैं। For this process energy is required, है ना, लाइफ प्रोसेस के लिए आपको energy चाहिए होता है, and we get it from the external source called food. हम लोग या कोई भी एनिमल, है ना, हम लोग अपना खाना खुद से बना नहीं सकते, तो हम लोग किसी और के ऊपर डिपेंड करेंगे जो कि एक्सटर्नल फैक्टर होगा, वो आपका फूड होगा। A single cell organism like amoeba, there is no any specific organ for taking food inside.
The body removal of waste and their entire surface is contracted, contacted with the environment and exchange of substances by simple diffusion. अगर बात करें सिंपल सेल सेलुलर organism या फिर यूनिसेलुलर organism जो कि एक ही सेल का बना होता है, तो उनका पूरा का पूरा बॉडी डायरेक्ट environment से कॉन्टैक्टेड होता है, है ना। तो जो भी उनके बॉडी का रिक्वायरमेंट होता है वो सिंपल डिफ्यूजन से वो पूरा कर लेते हैं। सिंपल डिफ्यूजन कहने का मतलब है exchange of materials from higher concentration to lower concentration without using of energy, है ना। ये हम लोग का क्या हो जाएगा, सिंपल डिफ्यूजन हो जाएगा। लेकिन वही एनसीईआरटी में एक क्वेश्चन है कि multicellular organism में सिंपल डिफ्यूजन क्यों सफिशियंट नहीं होता है, और ये एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, तो आपका ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाएगा। In multicellular organism, human simple diffusion is not sufficient to fulfill the requirement of cell because our cell and organ are not directly contact with the environment. जो ऊपर के टॉपिक में दिया था उसी के बेसिस पर, उसी को बेसिस लेकर के मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है कि हम लोग का जो ऑर्गन होता है, सेल होता है, बॉडी में पैक्ड होता है कम्प्लीटली, और हम लोग का जो ऑर्गन है, सेल है, डायरेक्ट environment से कांटेक्ट में नहीं होता है, जहाँ से हम लोगों को एक्सचेंज करना होता है। तो सिंपल डिफ्यूजन हम लोगों में सफिशिएंट नहीं होता है। अब हम लोग नेक्स्ट मूव करेंगे आगे के टॉपिक के, जो कि हम लोग का है न्यूट्रिशन। तो सबसे पहले हम लोग न्यूट्रिशन को डिफाइन करेंगे। This is the process by which any organism make their food itself और take from outside to fulfil their energy requirement for growth and development. अब देखिए यहाँ पे मैंने दो चीज़ डाला है, एक तो food itself, make their food itself और टेक फ्रॉम आउटसाइड। तो यहाँ पे प्लांट और एनिमल दोनों को मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है एक ही डेफिनेशन में। न्यूट्रिशन क्या कहलाएगा, यह एक process है जिसमें कोई भी organism या तो अपना खाना खुद से बना लेगा अगर वो प्लांट होगा तो, जिसमें क्लोरोफिल होगा, अगर नहीं होगा उसमें तो वो क्या होगा, किसी दूसरे के ऊपर, एक्सटर्नल फैक्टर के ऊपर ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए डिपेंड करेगा और बाहर से वो फूड लेगा, है ना। अब इसमें सबसे पहला है ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, जिसमें हम लोग प्लांट के बारे में पढ़ेंगे। This is the type of nutrition in which some organism such as plant, cyanobacteria, जिसको हम लोग ब्लू, ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहते हैं, and algae make their own food, ठीक है। ये सब अपना खाना बना पाता है क्योंकि इन लोगों के बॉडी में क्लोरोफिल होता है जिसे फोटोसिंथेसिस करते हैं, और फोटोसिंथेसिस करने के लिए क्लोरोफिल नहीं भी है तो वो केमोसिंथेसिस करते हैं, जो कि हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। For the requirement of food they don't depend on other organism, और अपने खाना के रिक्वायरमेंट के लिए किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, खुद से अपना खाना बना लेते हैं। Autotrophs make their food by the special mechanism called photosynthesis, और ये एक खास process से अपना खाना बनाते हैं जिसको हम लोग कहते हैं फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस को हम लोग अब डिटेल से पढ़ेंगे। This is the biochemical reaction, ठीक है, यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का डेफिनेशन है By which green plant make their food with the help of CO2 H2O in the chlorophyll in the presence of sunlight is called photosynthesis. इसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि एक बायोकेमिकल process है जिसमें प्लांट क्या होता है, एक्सटर्नल environment से वाटर, carbon dioxide वगैरह लेता है, सन के लाइट में क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या करता है, अपना खाना बनाता है। After the photosynthesis reaction glucose, जिसका फॉर्मूला है C six H twelve O six and water is formed. यहाँ पे मैंने रिएक्शन डाल दिया है, रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सिक्स carbon dioxide है, ट्वेल्व वाटर का मॉलिक्यूल है, सनलाइट के प्रेजेंस में और क्लोरोफिल की सहायता से glucose का मॉलिक्यूल बना रहा है। उसके बाद oxygen भी रिलीज़ हो रहा है और वाटर का भी मॉलिक्यूल रिलीज़ हो रहा है, ठीक है। जिसमें अगर एरो का बात करें तो एरो के पहले का जो चीज़ होता है उसको हम लोग रिएक्टेंट कहते हैं, एरो को हम लोग रिएक्शन कहते हैं और एरो, एरो के बाद के वाले चीज़ को हम लोग प्रोडक्ट कहते हैं। The extra unused glucose is stored as starch in plants and glycogen in animals, ठीक है। अगर बात करें एक्स्ट्रा फूड अगर प्लांट बना लिया है तो उसको वो स्टोर करेगा प्लांट स्टार्च के रूप में और एनिमल में वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर होगा। उसका स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, अगर बात करें फोटोसिंथेसिस के स्टेप्स को तो तीन स्टेप्स है। सबसे पहला है absorption of light energy by chlorophyll. सबसे पहले क्या करेगा, क्लोरोफिल लाइट energy को एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद conversion of light energy to chemical energy by splitting the water molecule into hydrogen and oxygen, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा लाइट energy को केमिकल energy में और splitting of water molecule into hydrogen and oxygen. और ये जो process होता है, process होता है splitting of water molecule into hydrogen and oxygen with the help of sunlight is called photolysis, ठीक है। इसे हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद तीसरा स्टेप हम लोग का होता है reduction of carbon dioxide to carbohydrate. Third step में है कि carbon dioxide को रिड्यूस करके प्लांट क्या में बना लेता है, कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट कर लेता है। यहाँ पे आप नोट में देख पा रहे होंगे stomata is present in the lower side of the leaf. ये आप खास बात है, ध्यान रखिएगा कि प्लांट के लोअर साइड में स्टोमाटा पाया जाता है। यहाँ पे मैंने पिक्चर डाल दिया है कहाँ पे क्या पाया जाता है। यहाँ पे मिडरिब है, लेमिना है, वेन्स है, वैक्सी क्यूटिकल है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये आपका गार्ड सेल है, मतलब कि ये स्टोमाटा है, है ना, स्टोमाटा है। लोअर साइड में आपका दिख रहा है। The these steps need not to be take place one after the other immediately. अब देखिए ऊपर का जो तीन स्टेप्स है फोटोसिंथेसिस का, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एग्जाम में पूछा जाता है। और उसके बाद कह रहा है कि ये तीनों स्टेप्स ऐसा ज़रूरी नहीं है कि लगातार एक ही के बाद एक हो, है ना। In desert plant the stomata open during the night and take C O two for photosynthesis. और इससे भी क्वेश्चन बनता है कि डेजर्ट प्लांट में स्टोमाटा रात के समय में क्यों ओपन होता है। तो इसका सिंपल सा आंसर है कि स्टोमाटा जो होता है ओपन होता है तो उसके साथ कुछ पानी वेपर बन के भी क्या हो जाता है, फ्लाई कर जाता है, उड़ जाता है। और इस प्रॉब्लम से बचने के लिए, क्योंकि रेगिस्तान में पानी का ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा कमी होता है, तो इससे बचने के लिए स्टोमाटा क्या होता है, वहाँ पर रात में खुलता है और गैसेस एक्सचेंज करके रख लेता है, और दिन के समय में जब सनलाइट आता है तो फिर खाना बनता है। रॉ मटेरियल फॉर फोटोसिंथेसिस, ये भी इंपॉर्टेंट है। वाटर कहाँ से मिलता है, जैसा कि आप सभी को पता होगा, प्लांट वाटर ज़मीन के अंदर से लेता है और वाटर एक जगह से दूसरी जगह किसके थ्रू फ्लो करता है, जाइलम से जल और फ्लोएम से फल। उसके बाद है दूसरा carbon dioxide. Plant get C O two from atmosphere and enter in plant through the stomata. और ये इंटर करता है प्लांट में कैसे, स्टोमाटा से। Opening and closing of stomata is regulated by guard cell, जो कि हम लोगों ने ऊपर देखा था। गार्ड सेल जो होता है, यहाँ पर देखिए पिक्चर है, ये ही हम लोग का गार्ड सेल है और ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमाटा को यही रेगुलेट करता है ना। Guard cell and the substances move from higher concentration to lower concentration. अब जब कभी भी substance higher concentration to lower concentration में मूव करे तो इसका मतलब है कि यहाँ पे energy का यूज़ नहीं हो रहा है, ये पैसिव process है। Stomata is present on the lower side of the leaf, ये इंपॉर्टेंट है तो मैंने इसे फिर से रिपीट कर दिया है। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे exchange of gases also take place through the leaf, stem and root. जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है वो लीफ, स्टेम और रूट से होता है। उसके बाद है transpiration. This is the process by which plant loses water in the form of vapour. ऊपर हम लोग डिस्कस कर लें कि जब स्टोमाटा खुलता है तो कुछ वाटर वेपर के फॉर्म में उड़ जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसपिरेशन कहते हैं। वहीं पे एक दूसरा है loss of water liquid form में, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, गटेशन, है ना। वेपर फॉर्म में हो गया तो ट्रांसपिरेशन और लिक्विड फॉर्म में तो गटेशन। उसके बाद है फोटोलाइसिस, ऊपर मैंने इसको डिस्क्राइब कर दिया था। This is the biochemical process by which water molecule broken down into constituent that is hydrogen and oxygen. तो वाटर मॉलिक्यूल सनलाइट के प्रेजेंस में क्या होता है, टूट जाता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, फोटोलाइसिस कहते हैं। नोट में है कुछ, plants have a cell organelle called chloroplast. ठीक है, प्लांट में एक सेल ऑर्गेनेल होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, which is green pigment called chlorophyll. और इसमें एक ग्रीन कलर का पिगमेंट पाया जाता है जिसे हम लोग इसे कहते हैं क्लोरोफिल। और यही क्लोरोफिल क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है, जिसकी वजह से प्लांट अपना खाना बना पाता है। Plants get water from soil and along with this some important mineral also taken. अब प्लांट जो होता है वाटर लेता है ज़मीन के अंदर से और वाटर के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल भी ये एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद है heterotrophic mode of nutrition. This is a type of nutrition in which any organism not able to make their own food and fulfil their energy requirement by other organism. ये ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन है जिसमें ऑर्गेनिज्म कोई भी, जैसे जानवर होगा जो अपना खाना खुद से नहीं बना सकता है तो वो क्या होगा, दूसरे के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि energy सबको चाहिए अपने बॉडी के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, तो क्या करेगा, खाना किसी और से लेगा। अब इसमें देखिए बहुत सारा हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो सकता है, जिसमें पहला है herbivorous, carnivorous, omnivorous, parasite, scavenger और सेप्रोफाइट, जिसको मैंने एक एक करके डिफाइन किया। सबसे पहले यहाँ पे है हर्बीवोरस। हर्बीवोरस किसको कहते हैं, all the all the organism which get their food from plant and their different parts are called herbivorous. Example cow, deer, goat and horse. वैसे सभी ऑर्गेनिज्म जो किसी प्लांट के डिफरेंट पार्ट को या पूरे प्लांट को ही खाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, हर्बीवोरस कहलाते हैं। दूसरा हम लोग का कार्निवोरस है, all the organism which get their food from flesh या meat of the living organism. ये क्या करेंगे, किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को मारेंगे और उसके मांस को खाएंगे। एग्जाम्पल में लाई लायन, टाइगर, पैंथर से हो जाएगा। उसके बाद है omnivorous, all the organism which get their food from both plant and animal. वैसे सभी जीव जंतु जो अपना खाना प्लांट और एनिमल दोनों से लेते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑमनीवोरस कहते हैं, जिसमें कैट, डॉग, ह्यूमन वगैरह आ जाएंगे। नेक्स्ट हम लोग का है scavenger, all the organism which get their food from flesh of the dead organism. तो वैसे सभी जीव जो मरे हुए जीवों के मांस को खा करके अपना न्यूट्रिशन का रिक्वायरमेंट पूरा करते हैं, क्या कहलाएंगे, स्कैवेंजर कहलाएंगे। वल्चर, डॉग, क्रो इसमें आ जाएगा, हाइना। उसका सैप्रोफाइट या सैप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी हम लोग इसको कह सकते हैं। All the organism which get their food from dead and decaying organism, जो सड़ते गलते हुए ऑर्गेनिज्म से अपना खाना लेगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, सैप्रोफाइटिक कहेंगे, जिसमें फंगी, मशरूम, ईस्ट वगैरह आ जाएगा। इसमें टी छूट गया है। उसके बाद हम लोग का नेक्स्ट है parasite, all the organism which get their food from other living organism and also harm them, है ना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछ दिया जाता है कि पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को डिफाइन करें। तो वैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म दूसरे जिंदे ऑर्गेनिज्म के ऊपर या उससे खाना लेगा और उसको मारेगा नहीं, जिंदा रखेगा और उसको नुकसान पहुंचाते जाएगा, जिसमें हो गया आपका लाइस हो गया, बेडबग हो गया, लीच हो गया ना। लाइस मतलब ढील, जू कहते हैं जिसको हम लोग, बेडबग खटमल और लीच जोंक। Parasitic get their food from the host. अब देखो यहाँ पे ये भी पूछ दिया जाता है ऑब्जेक्टिव में, फिल इन द ब्लैंक्स में, कि पैरासाइटिक ऑर्गेनिज्म जिस ऑर्गेनिज्म से खाना लेते हैं उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग होस्ट कहते हैं। उसके बाद सम इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Symbiotic association, this is the relation between two organism in which both depends on each other and their survival and also both get benefited. ये ऐसा रिलेशनशिप है दो ऑर्गेनिज्म के बीच में जिसमें दोनों को फ़ायदा होता है और ज़िंदा रहने के लिए दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। सबसे बढ़िया एग्जांपल आपको मिल जाएगा लाइकन, जिसकी फंगी और एल्गी से मिल करके बना होता है। फंगी वाटर शेल्टर प्रोवाइड करता है और एल्गी फोटोसिंथेसिस करता है और बन, जो खाना बनता है उसको दोनों यूज़ करते हैं। Lichen are good indicator of sulphur pollution which ये इंपॉर्टेंट आपका हो जाएगा। लाइकन किस पॉल्यूशन को इंडिकेट करता है, तो सल्फर पॉल्यूशन को इंडिकेट करता है, which is emitted from the vehicle and factory smoke, they not grown here there. Mosquito suck our blood but they are not considered parasite because they suck blood for the reproduction not for nutrition. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों में ये मिसकंसेप्शन होता है, उन्हें छोटे क्लासों में पढ़ा दिया जाता है कि मच्छर जो होता है खून पीता है तो वो पैरासाइट है। एक बात आप एकदम क्लियर कर ले, पैरासाइटिक एक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, ठीक है। तो जो अपने फूड के या न्यूट्रिशन के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए ब्लड सक करेगा वो पैरासाइट कहलाएगा, जैसे लीच। लेकिन यहाँ पे फीमेल मॉस्किटो ही बाइट करती है, ब्लड सक करती है, और ब्लड सक करने के लिए उनका मेन पर्पस होता है वो रिप्रोडक्शन में यूज़ करते हैं ना। और अगर बात करें फूड का तो प्लांट का सैप या प्लांट का जूस पी करके अपना न्यूट्रिशन का ज़रूरत को पूरा कर लेते हैं। तो मच्छर कभी भी आपका पैरासाइट नहीं होगा, तो कभी भी आप ये पैरासाइट में ऑप्शन टिक ना लगाएं या इसको ना लिखें। उसके बाद है digestion. Digestion को हम लोग सिंपली डिफाइन करेंगे, this is the process by which complex food material broken down into simpler form. ठीक है, ये process है जिसमें कॉम्प्लेक्स फूड को हम लोग सिंपलर फॉर्म में, जो कि डाइजेस्टेबल है, एब्जॉर्बल है, उसमें तोड़ेंगे और तोड़ने के बाद उसको यूटिलाइज करेंगे, है ना। Different ways of taking food, जिसमें पहला है होलोजोइक, दूसरा है saprotrophic. Holozoic mode of nutrition आपको एनिमल में और अमीबा में देखने को मिलेगा। This is the type of heterotrophic mode of nutrition in which organism intake the complex organic matter either in solid और लिक्विड फॉर्म। एग्जाम्पल हमारा है अमीबा और ह्यूमन बींग्स। ठीक है, तो आदमी जैसे कि हम लोग हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या करते हैं, पूरा कॉम्प्लेक्स फूड को खा जाते हैं और बॉडी के जाकर अंदर जाकर के वो धीरे धीरे सिंपलर फॉर्म में टूटता है। तो ये क्या हो गया, होलोजोइक। दूसरा है saprotrophic. This is the type of heterotrophic mode of nutrition in which organism take simple organic matter which is broken outside the body. Body के बाहर ही, सैप्रोफाइटिक में हम लोग क्या पढ़े थे कि बॉडी के बाहर ही जो फूड है, चाहे वो प्लांट का हो चाहे एनिमल के ओरिजिन का हो, वो बॉडी के बाहर ही क्या होगा, सड़ने लगेगा, डिकम्पोज करने लगेगा और सिंपलर फॉर्म में वो ब्रेक डाउन कर जाएगा। उसके बाद हम जो अमीबा है, फंगस है, ईस्ट है, वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और अपना न्यूट्रिशन ले लेगा।